हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Saurabh lecturer. दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट जीवन परिचय है आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से। दोस्तों 2024 बोर्ड एग्जाम में 100% ये जीवन परिचय पूछा जाएगा और अभी तक ये रिकॉर्ड है, हर साल बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। मैंने एकदम सरल भाषा में आपको बताने वाला हूँ जो कि जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर देते हैं। तो जय जयशंकर प्रसाद जी का जीवन सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखना है ऊपर में, उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है जीवन परिचय। जीवन परिचय आपको, आपको क्या लिखना है, जयशंकर प्रसाद जी का जन्म, जो जयशंकर प्रसाद जी का जन्म हुआ था वो अट्ठारह सौ नवासी ईस्वी में काशी के प्रसिद्ध सुगनी साहू वैश्य परिवार में हुआ था दोस्तों। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको बताने वाला हूँ जीवन परिचय। और इनके पिता का नाम जो था बाबू देवी प्रसाद, जो इनके पिता का नाम था वो बाबू देवी प्रसाद तथा माता का नाम क्या था, मुन्नी देवी था। तो दोस्तों आपको जो इनकी मेन मेन चीज़ें यानी कि इनकी माता और पिता का जो नाम है उसको आपको हाईलाइट कर देना है, यानी कि काले पेन से आपको लिख देना है अच्छे से, जिससे आपको एग्जामिनर फुल में फुल मार्क्स दे, यानी कि पाँच में से पाँच नंबर आपको दे। उसके बाद इनका परिवार सुगनी साहू के नाम से प्रसिद्ध था, जो इनका परिवार था वो सुगनी साहू के नाम से प्रसिद्ध था। इस प्रकार जयशंकर प्रसाद जी को जन्म से ही साहित्यिक वातावरण प्राप्त हुआ। जयशंकर प्रसाद जी ने नौ वर्ष की आयु में ही एक कविता की रचना की, जिसे पढ़कर इनके पिता इन्हें महान बनने का आशीर्वाद दिया। कुछ समय बाद ही इनके माता-पिता की क्या हो गई, निधन हो गई, यानी कि मृत्यु हो गई दोस्तों। इनकी शिक्षा दीक्षा का प्रबंध बड़े भाई, इनके जो बड़े भाई श्री शंभुनाथ जी ने थे जी थे, उन्होंने सर्वप्रथम इनका नाम जो क्वींस कॉलेज में लिखाया, यानी कि लिखाया गया इनका, किंतु वहाँ इनका मन नहीं लगा, यानी कि वहाँ जयशंकर प्रसाद जी का वहाँ पर मन नहीं लगा और घर पर ही योग्य शिक्षकों से अंग्रेजी और संस्कृत का अध्ययन करने लगे। जब ये सत्रह वर्ष के थे, यानी कि जब ये सत्रह साल के थे, तभी बड़े भाई श्री शंभुनाथ जी की मृत्यु हो गई। इन्होंने तीन शादियां की, किंतु तीनों ही पत्नियों की असमय मृत्यु हो गई। इन सभी असामयिक मौतों से या अंदर ही अंदर टूट गए। संघर्ष और चिंताओं ने स्वास्थ्य को बहुत हानि पहुंचाई पहुंचाई। क्षय रोग से पीड़ित होने के कारण सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में इनका क्या हो गया, निधन हो गया दोस्तों। अब दोस्तों आपको यहाँ पर इनकी रचनाएं लिख देना है, जो कि आपको रचनाएं के भी आपको नंबर मिलेंगे दोस्तों, यानी कि जीवन परिचय और आपको रचनाएं भी लिखना है। तो इनकी रचनाएं जो कि मुख्य रचनाएं, इनकी इंपॉर्टेंट जो फेमस रचनाएं मैंने वही लिया है। तो स्कंदगुप्त इनकी जो रचनाएं हैं और आजाद सत्व चंद्रगुप्त दोस्तों। तो दोस्तों मैंने आपको एकदम सिंपल तरीके से मैंने यहाँ पर जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय बता दिया। अगर आप इस तरह से बोर्ड एग्जाम की कॉपी में लिखते हो तो दोस्तों आपको यहाँ पर पाँच में से पाँच नंबर मिलेगा हंड्रेड परसेंट। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के पास शेयर भी कर देना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।